हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है upciss prime YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि mouse क्या है और इसको कैसे चलाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं mouse की। mouse एक इनपुट डिवाइस है, इसको हम पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसमें जो भी वर्क होता है वो mouse पॉइंटर की सहायता से हम करते हैं, इसीलिए हम इसको पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी जानते हैं। किसी भी फाइल या फोल्डर को सेलेक्ट करना है तो हम mouse के पॉइंटर की सहायता से ही सेलेक्ट करते हैं। हम अपने mouse को जिस साइड में घुमाएंगे हमारा mouse पॉइंटर उस साइड जाता है। जैसा कि मान लिया ये हमारा जो आपको यहाँ पे एरो के आकार का दिखाई दे रहा है ये हमारा mouse पॉइंटर होता है। अगर हमने अपने mouse को राइट साइड में घुमाया तो ये पॉइंटर राइट साइड में जाएगा, अगर लेफ्ट साइड में घुमाया तो ये पॉइंटर लेफ्ट साइड में जाएगा। अब बात करते हैं mouse में बटन कितनी होती हैं। mouse में तीन प्रकार की बटन होती हैं। एक होती है राइट बटन, जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है ये राइट बटन है। जो बीच में आपको दिखाई दे रही है ये हमारी होती है स्क्रॉल बार, इसको हम चरखी के नाम से भी जानते हैं। बहुत से लोग इस बटन को चरखी के नाम से जानते हैं। फिर ये जो आपको दिखाई दे रही है तीसरी बटन, ये हमारी होती है लेफ्ट बटन। तीनों बटन के अलग-अलग अपने-अपने कार्य होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लेफ्ट बटन की कि लेफ्ट बटन का यूज किस तरीके से हम करते हैं। लेफ्ट बटन एक बार दबाकर छोड़ना। अगर हम किसी भी फाइल या फोल्डर पर लेफ्ट की जो हमारी बटन होती है, हम अपने mouse पॉइंटर को किसी भी फाइल या फोल्डर पे ले जाएंगे, अगर एक बार क्लिक कर देंगे तो हमारा फाइल फोल्डर जो भी होगा वो सेलेक्ट हो जाता है। किसी भी इमेज को सेलेक्ट करना होता है तो हम अपने mouse को केवल एक बार उस इमेज पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस mouse का इमेज पड़ा है, इस पे हम केवल एक बार क्लिक करेंगे, ये हमारा mouse सेलेक्ट हो जाएगा। अगर किसी भी फाइल या फोल्डर को ओपन करना है तो हम अपने जो mouse का पॉइंटर है इसको उस फाइल पे हम दो बार क्लिक करेंगे। जैसे मान लिया हम इस फोल्डर को ओपन करना है तो इस पे हम अपने mouse को दो बार जल्दी जल्दी प्रेस करेंगे, जो mouse की लेफ्ट बटन होती है इस तरीके से, तो हमारा वो फोल्डर ओपन हो जाएगा। इस तरीके से हम किसी भी फाइल फोल्डर को सेलेक्ट करते हैं और किसी भी फाइल को ओपन करते हैं। फिर उसके बाद हमारी आती है स्क्रॉल बार। इसका काम क्या होता है, स्क्रॉल बार का उपयोग हम mouse में उपस्थित व्हील की मदद से करते हैं। जो mouse में चरखी होती है इसकी सहायता से हम स्क्रॉल बार का उपयोग करते हैं। जैसे कोई बड़ी स्क्रीन या बड़ा ऑब्जेक्ट आइटम किसी भी प्रकार का डाटा है तो हम इसी की सहायता से लंबी फाइल के मैटर को ऊपर नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हैं। इसका उपयोग सबसे अधिक Internet ब्राउजर में mouse के इस स्क्रॉल व्हील का किया जाता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। जैसे मान लिया हमारे पास कोई ms word की एक फाइल बनी पड़ी है, हमें उसको ऊपर नीचे ले जाना है। यह हमारे पास फाइल बनी है, अब इसको जो नीचे का मैटर है यहाँ पर चार पांच पेज हैं, मान लिया हम ऊपर नीचे की तरफ जाना चाहते हैं तो जो mouse की स्क्रॉल बार होती है इसी को हम स्क्रॉल करते हैं इस तरीके से। यहाँ पे आपको दिखाई भी दे रहा है जो स्क्रॉल बार होता है, हम इसको पकड़कर भी यहाँ से कर सकते हैं इसको पकड़ेंगे, mouse की लेफ्ट बटन इस पर क्लिक रखेंगे और ऊपर नीचे इस तरीके से करते रहेंगे, या हम इस पे लाएंगे, अपना जो हमारा mouse का स्क्रॉल बार बटन होती है इसको ऊपर नीचे इस तरीके से कर सकते हैं। ये होता है स्क्रॉल बार का वर्क। आप लोग इतना समझ गए होंगे कि किस तरीके से हम लेफ्ट बटन का यूज करते हैं और स्क्रॉल बार का यूज करते हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं mouse की राइट बटन का, कि mouse की राइट बटन का काम क्या होता है। तो चलिए इसके भी बारे में हम जान लेते हैं। mouse की जो राइट बटन होती है उसके द्वारा हम किसी भी फाइल, फोल्डर की प्रॉपर्टी चेक कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। mouse के राइट बटन हम जैसे किसी भी फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो उसको हम कॉपी भी कर सकते हैं, सेलेक्ट भी कर सकते हैं, उसको डिलीट भी कर सकते हैं और उसका नेम भी चेंज कर सकते हैं। इस तरीके से mouse के राइट बटन से बहुत सारे कार्य किए जाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। जैसा कि मान लिया हमारी फाइल बनी पड़ी है, इसकी प्रॉपर्टी देखना है तो इस पे हम mouse की राइट बटन जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ से हम इस फाइल को ओपन भी कर सकते हैं, एडिट करना है तो एडिट भी कर सकते हैं, प्रॉपर्टी चेक करना है तो हम यहाँ प्रॉपर्टी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से इस फाइल प्रॉपर्टी हम देख सकते हैं कि फाइल का साइज कितना है, फाइल किस वर्जन में है, फाइल को कब क्रिएट किया गया, इस तरीके की जो भी सेटिंग है, नहीं जो भी इस पे इसकी प्रॉपर्टी है हम देख सकते हैं। फिर इसी पे हम राइट क्लिक करेंगे। अब इस फोल्डर को हमें कॉपी करना है तो इस पे राइट क्लिक किया, यहाँ पे लिखा है नीचे कॉपी का ऑप्शन, हम इसको कॉपी कर लेंगे और फिर mouse की राइट बटन ही क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है पेस्ट का ऑप्शन, हम इसको पेस्ट कर देंगे। जैसे ही पेस्ट करेंगे यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा, लेकिन जो हमारी कॉपी की गई फाइल है उस पे लिखा है U P C I S S copy और जो ओरिजिनल फाइल है उस पे लिखा है U P C I S S। तो इतना तो आप लोग जान ही गए। तो चलो हम mouse की राइट बटन क्लिक करके इस फाइल का नाम भी चेंज कर लेते हैं। इसी फाइल पर राइट क्लिक करेंगे, नीचे लिखा है रीनेम का ऑप्शन, रीनेम कर देंगे। जो भी नाम हमको यहाँ पे डालना है हम टाइप कर देंगे U P C I S S prime और इंटर कर देंगे, हमारे इस फाइल का नाम चेंज हो जाएगा। अगर हमें इस फाइल को डिलीट करना है तो mouse की राइट बटन क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे लिखा है डिलीट और यहाँ से हमारी फाइल डिलीट हो जाएगी। इस तरीके से हम mouse की राइट बटन का यूज करते हैं। चलिए अभी देख लिए हमारी जो डेस्कटॉप स्क्रीन है इस पे हम लेफ्ट बटन प्रेस कर रहे हैं तो यहाँ पे कोई भी वर्क नहीं हो रहा है। अगर राइट बटन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन ओपन होके आ जाते हैं, जैसे व्यू का ऑप्शन, यहाँ से हम अपने जो डेस्कटॉप आइकन होते हैं इनका साइज कितना अधिक रखना है वो कर सकते हैं, कितना साइज कम रखना है वो यहाँ से हम अरेंज कर सकते हैं। जो हमारे डेस्कटॉप आइकन है इनको हम अपने स्क्रीन के राइट साइड में ले जाना चाहते हैं तो कैसे ले जा सकते हैं, और इसको हम कहते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करना। अपने फाइल या इमेज को किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पे ले जाते हैं तो उसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप कहते हैं।
जैसे मान लिया हमारे सामने UPCISS की एक फाइल बनी है, तो इसको राइट साइड में ले जाना है, तो इसके लिए हम mouse के लेफ्ट बटन के द्वारा ले जा सकते हैं और mouse की लेफ्ट बटन इसी फोल्डर पे प्रेस रखेंगे और प्रेस रखते ही हम राइट साइड की तरफ अपने mouse को स्क्रॉल स्क्रॉल करके ले जाएंगे और हमारा जो भी फाइल फोल्डर है वो राइट साइड में एडजस्ट हो जाएगा। जैसे इस वाले फाइल को ले जाना है, इस पे हम mouse के लेफ्ट बटन प्रेस रखेंगे और इसको राइट साइड में लिए चले जाएंगे। इस तरीके से हम किसी भी फाइल फोल्डर को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। जो हमारे डेस्कटॉप पे आइकन बने होते हैं, इनको ओपन करने के लिए हम इस पर दो बार क्लिक करते हैं। जैसे दो बार क्लिक किया, हमारे सामने फाइल ओपन हो गई। लेकिन जो नीचे टास्क बार में आइकन बने हैं, इनको हमें ओपन करना होता है, तो केवल हम mouse की लेफ्ट बटन एक बार क्लिक कर देंगे, हमारे सामने वो फाइल फोल्डर ओपन हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि mouse की लेफ्ट बटन, राइट बटन और स्क्रॉल बार का यूज किस तरीके से करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।